नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज का हमारा विषय है खीरे की फसल में जो fal galan rog आता है, इस पर हम नियंत्रण कैसे कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको कृषि संबंधित सभी जानकारियाँ समय-समय पर मिलती रहती हैं। तो आइए बात करते हैं खीरे की फसल में fal galan rog पर नियंत्रण हम कैसे कर सकते हैं। सर्वप्रथम बात कर लेते हैं इसकी पहचान के बारे में। इस रोग से फलों पर पीले या सफ़ेद धब्बे बन जाते हैं। ये धब्बे धीरे-धीरे बढ़ जाते हैं और फल अंदर से सड़कर बदबू देने लगता है और रोग अधिक होने पर फल बेल से अलग हो जाता है, नीचे नीचे भी गिर सकता है। तो दोस्तों ये है हमारे खीरे की फसल में fal galan rog जो आता है उसकी पहचान। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके बचाव के बारे में। इसके बचाव के लिए हमें रोग प्रतिरोधी किस्मों का चयन करना चाहिए, साथ ही बीज को हमेशा उपचारित करके ही बुआई करनी चाहिए और फसल को मचान विधि से ही हमें लगाना चाहिए। साथ ही रोगी फलों को तोड़कर खेत से अलग कर देना चाहिए। दोस्तों अब बात कर लेते हैं खीरे की फसल में fal galan rog आता है, इस पर रासायनिक नियंत्रण हम कैसे कर सकते हैं। दोस्तों agricultureworld का सुझाव है 300 ग्राम हेक्साकोनाजोल 5% एससी या 400 ग्राम थायोफिनेट मिथाइल 70% डब्ल्यूपी को 200 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ खेत में छिड़काव करें। दोस्तों हेक्साकोनाजोल 5% एससी और थायोफिनेट मिथाइल 70% इनका हम छिड़काव करेंगे तो इस पर हम रोग पर fal galan rog पर नियंत्रण पा सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें खीरे की फसल में fal galan rog जो आता है इसका जैविक नियंत्रण हम कैसे कर सकते हैं। इसके जैविक नियंत्रण के लिए 1 किलोग्राम स्यूडोमोनास फ्लोरेसेंस 200 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ खेत में छिड़काव करें। इस प्रकार से हम दोस्तों रासायनिक और जैविक नियंत्रण खीरे की फसल में fal galan rog के नियंत्रण के लिए कर सकते हैं। दोस्तों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो अन्य किसान भाइयों को भी शेयर जरूर करना और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करना। और साथ ही अगर खीरे की फसल से संबंधित आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।